नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कई सारे मैंने वीडियोस बनाए हैं related to India and China. उससे आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि जो China है वो अलग-अलग प्रकार की चालें चल रहा है ताकि भारत का जो सीमा है उसको किसी प्रकार से विवाद में बनाया जा सके। इसको लेकर फाइनली आप देख सकते हो यहां पर कई सारे मीडिया हाउसेज के द्वारा खबर चलाई जा रही है, बताया जा रहा है कि जो Indian army है वो लेकर आई है Plan 190। जी हाँ, Plan 190, जिसके तहत अरुणाचल के अंदर, क्योंकि अभी लेटेस्ट क्या हो रहा है कि जो China है वो काफी ज्यादा एग्रेसिव बिहेवियर दिखा रहा है on the LOC, line of actual control, Arunachal sector के अंदर। तो इसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये Plan 190 क्या है जो कि Indian army लेकर आई है ताकि China के इस मूव को काउंटर किया जा सके। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं। वहां पर जितने भी कोर्सेज हैं, UPSC, स्टेट पीसीएस, बैंकिंग, सभी कुछ आपको काफी कम दाम पर अवेल किया जा सकता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो line of actual control है, आप लद्दाख से लेकर पूरा अभी लेटेस्ट आपने देखा होगा उत्तराखंड के अंदर उन्होंने घुसने की कोशिश की थी। तो अब लेटेस्ट क्या हो रहा है कि यहां पर जो अरुणाचल वाला सेक्टर है वहां पर भी वो एग्रेसिव बिहेवियर दिखा रहे हैं। इसी को देखते हुए भारत और China दोनों की तरफ से अगर आप देखोगे तो बड़ी संख्या में जो सोल्जर्स हैं, आर्मीज हैं, उनको वहां पर डिप्लॉय किया हुआ है। इसके अलावा बहुत सारे वेपन्स भी ह्यूज नंबर्स में आप कह सकते हैं डिप्लॉय किए जा चुके हैं। तो इसको देखते हुए भारत की आर्मी, भारत की सेना, उन्होंने एक वर्किंग प्लान लेकर आए हैं जिसका नाम है Plan 190। इसके तहत बताया जा रहा है कि आर्मी को और ज्यादा एग्रेसिव बनाया जा रहा है। मतलब स्पेशली अगर हम arunachal pradesh वाला पूरा एरिया बॉर्डर की बात करें तो वहां पर जो आर्मी तैनात हैं उनके अंदर और ज्यादा एग्रेसिवनेस भरी जा रही है ताकि जो China है उसको काउंटर किया जा सके। क्योंकि इस तरह का जो मामला होता है ना, आपको समझना है कि अंदर से जितना ज्यादा आप जोश दिखाएंगे, मतलब कि ये वही होता है ना बॉर्डर पर कि अगर सामने से China बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो रहा है, वो बार-बार इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश कर रहा है, जो बाउंड्री है उसको विवादित बनाने की कोशिश कर रहा है, तो हमें भी कुछ किसी ना किसी प्रकार का तो यहां पर काउंटर करना पड़ेगा। तो यही हो रहा है बेसिकली। तो क्वेश्चन यह है कि ये Plan 190 क्यों है, मतलब इसका नाम 190 क्यों रखा गया है। देखिए ये सब कुछ ऑफिशियल नहीं है, आपको समझना है। यहां पर जो मीडिया के अंदर जो खबर आई है वही मैं आपको बता सकता हूं, क्योंकि जाहिर सी बात है भारत की सेना ऐसा तो है नहीं कि सामने आएगी और कहेगी कि हम इस तरह का प्लान बना रहे हैं और ऐसा करना है, नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहां पर अगर आप देखोगे ये जो 190 है, it is related to 190 minutes every day. मतलब कहने का मतलब यह है कि जो बॉर्डर है वहां पर हर दिन एक स्पेशल ड्रिल किया जाएगा भारतीय सेना के द्वारा फॉर 190 मिनट्स। अब इस 190 मिनट्स के अंदर अगर आप देखिए तो 140 मिनट्स जो फिजिकल एक्सरसाइज होता है उतने हाई एल्टीट्यूड पर, 15,000 फीट की मैं बात कर रहा हूं और अब अभी आपको पता है कि विंटर आने वाला है, बहुत कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है वहां पर, तो उतने हाइट पर रहते हुए 140 मिनट तक एक फिजिकल एक्सरसाइज होगा, जैसे मार्शल आर्ट हो गया, कॉम्बैट ट्रेनिंग हो गया, इस तरह की चीजें कराई जाएंगी। और अगला जो 50 मिनट है उसमें एग्रेसिव एक्टिविटीज कराई जाएंगी। एग्रेसिव एक्टिविटीज क्या हो सकता है, जैसे कि सपोज मान लो आ, सामने कोई China का फ्लैग लगा दिया, उसको हिट करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब अलग अलग जो प्रकार की चीजें होती हैं, जो एनिमी होता है उसका फोटो लगाकर उसको हिट करने की कोशिश करना, जो जो टायर्स होते हैं उसके ऊपर हैमर करना, हैमर से उसको बार बार बीट करना, मतलब आपके अंदर एक जोश आए। इसके अलावा यहां पर लकड़ी का आपने देखा होगा ना फट्टा होता है यहाँ पर बड़ा बड़ा, उसको उसको टॉर कर देना, उसको फाड़ देना एक प्रकार से, और एक्स की मदद से यहाँ पर चीजों को अलग अलग तरह के एक्टिविटीज करवाना। कहने का मतलब यह है कि 140 मिनट तक एकदम जम के जो फिजिकल एक्टिविटीज होता है वो कराया जाएगा और अगला 50 मिनट एग्रेसिव एक्टिविटीज कराएंगी, और ये टोटल मिलकर हो जाता है 190, और इसी को बोला जा रहा है 190 प्लान। और ये ये सारा सब कुछ मैंने आपको बताया कि जो तवांग ब्रिगेड है, क्योंकि आपने रिसेंटली देखा होगा कि जो China की आर्मी है, कुछ लोग यहां पर एंटर कर गए थे, आ, करीब 200 के आसपास बताया जा रहा था चाइनीज सोल्जर्स, उसमें से कुछ लोगों को इंडियन आर्मीज के द्वारा यहां पर कुछ समय के लिए रोक लिया गया और फिर बाद में छोड़ दिया गया था। तो ये जो तवांग सेक्टर आप देख रहे हो, ये जो पूरा arunachal pradesh है, यहाँ पर ये जो पूरा एलएसी है, स्पेशली तवांग की हम बात कर रहे हैं क्योंकि बार बार जो China है वो कहता है कि ये सदर्न पार्ट है तिब्बत का, अरुणाचल को पूरा सदर्न पार्ट बताने की कोशिश करता है। तो स्पेशली ये वाला जो ब्रिगेड वहां पर तैनात है उनके अंदर ये सारी एक्टिविटीज कराई जा रही हैं, ऐसा बताया गया है। और इसका मेन मकसद यही है कि एनिमी को किसी भी प्रकार का कोई चांस ना दिया जाए। यहां पर अगर बॉर्डर पर किसी प्रकार का इन्फिल्ट्रेशन होता है तो Indian army उसी एग्रेसिव एटीट्यूड से उसके ऊपर रिस्पॉन्स कर सकेगी। और यहां पर आप देख सकते हो एक और चीज बताया जा रहा है कि जिस प्रकार से हाई अल्टीट्यूड रीजन्स पर वर्ल्ड वॉर टू के दौरान यहां पर बंकर्स बनाए गए थे, वही बंकर्स अब वापस से बनाए जा रहे हैं, लेकिन ऑब्वियस सी बात है इस बार मॉडर्न टच उसके अंदर दिया जा रहा है, जो अलग अलग फैसिलिटीज हैं। और ये जो बंकर्स होंगे एक प्रकार का जो कमांड सेंटर है आर्टिलरी का, उसकी तरह काम करेगा, जैसे कि मॉडर्न कम्युनिकेशन सेंटर हो गया, सर्वेलेंस रूम हो गया, उसकी तरह से ये जो बंकर्स हैं वो काम करेंगे। और इसके अलावा यहां पर जो एनिमी की हर एक मूवमेंट है उसको यहां पर ट्रैक करने की कोशिश की जाएगी, उसको मॉनिटर किया जाएगा। और यहां पर जो पर्पस बताया गया है Indian army के द्वारा plan 190 का, वो यही है, किल एंड बी किल्ड, मतलब करो या मरो वाला जो सिचुएशन होता है कुछ वैसा ही आपको देखने को यहां पर मिल रहा है। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि जो एलएसी है उससे जस्ट ढाई किलोमीटर दूर ही, मतलब 2.5 किलोमीटर के डिस्टेंस में ही यहां पर एक जो एक्सरसाइज होता है वॉर एक्सरसाइज, वो भी कंडक्ट किया गया था। मतलब भारतीय सेना की तरफ से, Indian army की तरफ से क्लियर संकेत दे दिया गया है China को कि अब अगर आप किसी भी प्रकार की चीजें खड़ा करने की कोशिश करोगे, मुसीबत खड़ा करने की कोशिश करोगे, तो हम उसके लिए तैयार हैं और उसी एग्रेसिव बिहेवियर से यहां पर हम आपके ऊपर वॉर करेंगे। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि वहां पर जो न्यू वेपन्स हैं उसको डिप्लॉय कर दिया गया है। India has deployed new weapons in this particular sector, जो अरुणाचल वाला मैंने आपको बताया, जैसे कि M triple seven ultra light howitzer, इससे मदद क्या होती है इस हॉवित्जर की, जो बोफोर्स वगैरह आपने सुना होगा ना, वैसा ही होता है। तो इससे होगा क्या कि यहाँ पर काफी स्विफ्टली, बहुत तुरंत हम उसको डिप्लॉय कर सकते हैं। किसके मदद से? आपने चिनूक हेलीकॉप्टर के बारे में सुना होगा, तो काफी आसानी से चिनूक हेलीकॉप्टर से उसको वहां पर उतारा जा सकता है और यहां पर फायरिंग जो भी करना है वो हम कर सकते हैं। इसके अलावा यहां पर जो upgraded L seventy anti aircraft gun है उसको भी डिप्लॉय कर दिया गया है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये जो अपग्रेडेड वाला L seventy anti aircraft gun है, अब एंटी एयरक्राफ्ट गन क्या होगा कि अगर एयरक्राफ्ट के माध्यम से China किसी प्रकार की हरकतें करने की कोशिश करेगा तो ये जो एंटी एयरक्राफ्ट गन है वो काफी अच्छा मददगार साबित हो सकता है। पहली बार आप सोचिए उतने हाई एल्टीट्यूड पर इसको पोजीशन किया गया है, तो इससे आप समझ पा रहे होंगे कि कितनी ज्यादा गंभीर सिचुएशन हो गई है। इसके अलावा भी मैंने रिसेंटली आपको वीडियो में भी बताया था कि भारत ने जो पिनाका रॉकेट है और जो स्मर्च रॉकेट है उसको भी China बॉर्डर पर तैनात कर दिया। और ये China बॉर्डर मैं बात कर रहा हूं वही arunachal pradesh वाले सेक्टर की। ये आप देख सकते हो ये पिनाका रॉकेट है और इसमें बताया जाता है कि विद इन 44 सेकेंड एक किलोमीटर का जो रेडियस है उसको पूरी तरह से तबाह कर सकता है, खत्म कर सकता है। इसके अलावा ये वाला जो है आपका यूएसएसआर बेस्ड, जो रशिया बेस्ड सिस्टम है स्मर्च, ये भी क्या करेगा विद इन फ्यू सेकेंड्स में जो 1.2 किलोमीटर का रेडियस का पूरा जो एरिया है उसको कवर कर सकता है। तो ये सारी चीजें लगातार की जा रही हैं। उसका मेन कारण यही है, मैं आपको बार-बार बता रहा हूं कि China जो है वो एग्रेसिव हो रहा है। जैसे कि रिसेंट खबर आई थी कि 100 रॉकेट लॉन्चर्स उन्होंने अपने बॉर्डर एरियाज पर डिप्लॉय कर दिए हैं। रिसेंटली एक और मैंने वीडियो बनाया था और आपको बताया था कि China ने अपनी पार्लियामेंट में, वैसे पार्लियामेंट तो आप क्या ही कहिए China के अंदर, लेकिन उन्होंने यहां पर एक कानून पास किया है न्यू लैंड बॉर्डर लॉ, और इसकी तरह एक तरह से ना उसको लीगलाइज करने की कोशिश कर रहा है। मतलब China बेसिकली क्या कह रहा है कि हमने जो भी चीजें की हैं बॉर्डर के ऊपर वो लीगल है एक तरह से, और एक प्रकार का संकेत देने की कोशिश की जा रही है पूरे विश्व भर को कि देखिए हम यहां पर जो भी करना है बॉर्डर पर वो करते रहेंगे। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, ऑब्वियस सी बात है, और इसी की वजह से यहां पर भारत जो है वो अपना स्टैंड अब धीरे धीरे चेंज कर रहा है और वही एग्रेसिव स्टैंड हम अपनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जरूरी है भारत जो है डे एंड नाइट जो सर्विलेंस एक्टिविटी है पूरे सेक्टर में उसको यहां पर बना कर रखें। लेकिन साथ साथ हमें यह भी देखना होगा कि हमारा पूरा फोकस arunachal pradesh में ना हो जाए, बाकी भी जो सेक्टर्स हैं जाहिर सी बात है कि जो हमारी सेना है उसके ऊपर ध्यान दे रही होगी। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये plan 190 अगेंस्ट China एग्जैक्टली है क्या। जाने से पहले क्योंकि हम Indian army की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो इनमें से कौन सा ऐसा रैंक है जो कि सिलेक्शन के बेसिस पर किया जाता है, not based on time in service. Obviously बात है जब अगर आप Indian army में देखोगे तो जितना लंबा समय आप जाते जाते हैं उतना आपकी रैंक बढ़ती जाती है, राइट। लेकिन इनमें से कौन सा वो रैंक है वो सिलेक्शन के बेसिस पर होता है। इट डजेंट मैटर कि आपने कितने लंबे समय तक उसमें काम किया है, कितना सर्विस किया है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.